bpsc शिक्षक भर्ती परीक्षा में जो अभ्यर्थी सफल नहीं हुए हैं उनके लिए अब बड़ी खबर है। क्या कुछ खबर है या यूं कहें कि उनकी भी अब लॉटरी लग सकती है? कैसे जानते हैं वरिष्ठ सहयोगी आशुतोष मिश्रा सर, जिस तरीके से जो अभ्यर्थी सफल नहीं हुए उनकी अब लॉटरी लग सकती है, क्या जानकारी है सर?
बिल्कुल, जो अभ्यर्थी क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, पास मार्क्स नहीं ला पाए हैं और वो उन्हें फेल कहा जा रहा है, तो उन लोगों के लिए भी निराश होने की जरूरत नहीं है, हताश होने की जरूरत नहीं है।
जी जी जी
बीपीएससी का शिक्षा विभाग की तरफ से जल्द ही उनकी लॉटरी लगने वाली है।
हम्म हम्म
ऐसा हम इसलिए बोल रहे हैं चूंकि अभी जो वेरिफिकेशन का काम चल रहा है, काउंसलिंग का काम चल रहा है, उसमें बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों का जो है दो दो जगह चयन हुआ है।
जी हम्म
दो दो जगह, एक अभ्यर्थी का दो दो जगह चयन हुआ है, बड़ी संख्या में ऐसे अभ्यर्थी भी हैं।
जी, एक ही अभ्यर्थी का। जी हम्म
उसके अलावा कई जो पास कर चुके हैं वो लोग वहां पे जा भी नहीं रहे हैं, यानी काउंसलिंग के लिए। हो सकता है कि उनमें से कई लोगों की दूसरे जगह अच्छी नौकरी लग गई हो, या फिर किसी का जैसे कि दस्तावेज जो होता है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जो होता है, वो कराने नहीं जा रहे हैं, इसलिए चूंकि डॉक्यूमेंट्स फर्जी भी हो सकते हैं।
जी जी।
और कई लोग ऐसे भी हैं जिनके डॉक्यूमेंट्स में त्रुटि हो रही है, तो ऐसे सब लोगों को फिलहाल मतलब होल्ड पे रखा जा रहा है, लेकिन एक समय के बाद उन लोगों पर भी फैसला होगा और बीपीएससी शिक्षा विभाग से इस मसले पर राय मशवरा लेने वाला है।
हम्म
और उसके बाद शिक्षा विभाग जैसा ही जैसी गाइडलाइंस देगा बीपीएससी को, उसी तरीके से आने वाले दिनों में एक कट ऑफ तय हो सकता है कि प्राथमिक शिक्षकों के लिए कितना कट ऑफ होगा, माध्यमिक के लिए कितना और उच्च माध्यमिक के लिए कितना।
जी हम्म जी
और उसके बाद जो लोग वेटिंग लिस्ट में कहे जा रहे थे उन लोगों की मेधा सूची तैयार होगी।
हम्म
उस कट ऑफ मार्क जो तय होगा उस मुताबिक जो उससे ऊपर के अंक वाले होंगे उनकी मेधा सूची तैयार होगी और फिर उनका रिजल्ट प्रकाशित होगा।
जी
यानी कि वैसे लोग जो थोड़े बहुत से इधर उधर पीछे रह गए हैं उन लोगों की लॉटरी बिल्कुल लग सकती है।
जी हम्म
उन लोगों की लॉटरी ही नहीं लग सकती बल्कि उन लोगों की नौकरी पक्की हो सकती है, नियुक्ति हो सकती है।
हम्म
और इसी में पहले ये कहा जा रहा था कि इसमें जो भी रिक्तियां हैं वो अगली जो बहाली की जो प्रक्रिया होने वाली है, यानी दिसंबर में जो कहा जा रहा है कि दिसंबर में नवंबर में नोटिफिकेशन निकल सकता है, विज्ञापन निकल सकता है और दिसंबर फर्स्ट वीक में एग्जाम होगा और फिर दिसंबर लास्ट वीक तक एग्जाम भी ले लिया जाएगा, परिणाम भी आ जाएगा।
जी हम्म
तो अब चूंकि उस वैसी संख्या लगभग अड़तालीस हजार के आसपास है, चूंकि एक लाख बाईस हजार के आसपास ही परिणाम आया है, तो एक लाख बाईस हजार में से भी हजारों की संख्या में ऐसे आ, मतलब पद रिक्त हो रहे हैं जिनका रिजल्ट हो गया है, लेकिन या तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में त्रुटियां हैं या फिर <clears throat> ई डब्ल्यू एस का भी बात आ रहा है कि ई डब्ल्यू एस में भी जितने रिजर्व सीट थी वो वो संख्या भी खाली रह गई है, वो पद भी नहीं भर पाए हैं।
जी जी।
तो वैसे वहां पर भी जो दूसरे कैटेगरी के लोग हैं उसको उसमें समायोजित किया जा सकता है, दूसरे कैटेगरी के लोगों को लाया जा सकता है।
जी।
तो ऐसी तमाम चीजें, हालांकि हालांकि इन सब तमाम प्रक्रिया में आठ से दस दिन का वक्त लग सकता है। अभी कहा जा रहा है कि चूंकि दो नवंबर को नीतीश कुमार गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र बांटने वाले हैं पच्चीस हजार शिक्षकों को, तो एक नवंबर को हो सकता है, चूंकि एक नवंबर तक काउंसलिंग की प्रक्रिया चलेगी, तो हो सकता है कि लास्ट समय तक बीपीएससी और शिक्षा विभाग के बीच में बैठक हो, फिर तालमेल बिठा करके एक फाइनलाइज डिसीजन हो और तब जाकर के मेधा सूची तैयार हो सकती है।
जी। जी।
वैसे हो सकता है कि दो नवंबर के बाद भी, चूंकि और ऐसा अगर होता भी है तो काफी संख्या में हम कह सकते हैं कि हजारों ऐसे तादाद हैं अभ्यर्थियों का जिनको जो लोग वेटिंग लिस्ट में हैं उनकी बहाली हो पाएगी इसी लॉट में।
जी।
और ये बड़ी खबर है और ये बिल्कुल मतलब जो असफल हैं और जो एक तरीके से कहा जाए डिप्रेशन में चले गए हैं कि भाई हमने तमाम प्रयास किया लेकिन इस बार नहीं हुआ, और कई तरह की घालमेल की बातें सामने आ रही है।
जी।
कई बार तो ऐसा भी मतलब बीपीएससी की तरफ से कई तरह के आरोप लग रहे हैं, बीपीएससी पर अभ्यर्थी बीपीएससी के बाहर जा रहे हैं, तो उसमें से कुछ लोग जो जैसे कि प्राथमिक शिक्षकों में बीएड पास वालों को एग्जाम नहीं देना था, लेकिन कई बीएड वालों का भी रिजल्ट आ गया है और वो लोग काउंसलिंग के जा रहे के लिए जा रहे हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जा रहे हैं, लेकिन वहां पर जो अधिकारी लोग रह रहे हैं वो लोग उनको लौटा दे रहे हैं कि ये त्रुटि से हो गई, गलती से आपका रिजल्ट आ गया है।
जी। जी।
तो ऐसा भी है, तो अगर उनका भी रिजल्ट आ गया है और ऐसी संख्या अगर पचास सौ भी है तो पचास सौ तो रिक्तियां बढ़ जाएगी ना।
हम्म।
और जो दो जगह जिनका हो गया है, प्राथमिक में भी हो गया है, हायर सेकेंडरी में भी हो गया है, वहां पर दोनों जगह हो गया, तो उनकी भी संख्या हजारों में है।
हम्म। जी।
तो वैसे लोगों का चाहे एक जगह से छट जाएगा नाम, तो दूसरी जगह जो नए लोग हैं उन लोगों का आ जाएगा जो असफल है।
हम्म।
तो ये तमाम चीजें हैं जो कि प्रक्रिया में है और निराश होने की जरूरत नहीं है।
जी।
वैसे भी हम लोग पहले भी ये कह चुके हैं कि जो लोग इस बार असफल रहे हैं या कम अंकों से वो उनका छूट गया है, वो लोग के लिए बस अक्टूबर के लास्ट में ही या नवंबर महीने में नई बहाली की प्रक्रिया शुरू होने वाली है, विज्ञापन निकलने वाला है। खुद तेजस्वी यादव ने भी ट्वीट करके बोला है कि जो लोग इसमें पास नहीं कर पाए हैं, क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, उन लोगों को हताश निराश होने की जरूरत नहीं है।
जी। हम्म।
आने वाले दिनों में भी एक लाख दस हजार से बीस हजार तक बहाली होने वाली है। तो अब ये कहा जा सकता है कि इसमें से बहुत हद तक रिक्तियां तो जाएगी अगले लॉट में, तभी सत्तर हजार से वो एक लाख दस हजार बीस हजार के आसपास हो रहा है।
जी। हम्म।
लेकिन अभी जो एक लाख बाईस हजार तीन सौ चार के आसपास जो रिजल्ट है, उनमें से जितनी भी संख्या ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में हो या फर्जी कागजात के मामले में हो या फिर और तरीके से भी जो कुछ भी होता है, ई डब्ल्यू एस वाला हो, ये तमाम तरीके से जितनी भी सीटें वैकेंट होगी उनमें असफल अभ्यर्थियों का एक कट ऑफ तय करके उस कट ऑफ को जो पार कर पाएंगे, उस कट ऑफ तक जो आ पाएंगे उनकी लॉटरी लग सकती है, उनकी बहाली आने वाले दिनों में हो सकती है।
हम्म। जी।
हालांकि इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, नवंबर फर्स्ट वीक तक भी ये समय सीमा बढ़ाई जा सकती है, मतलब हो सकता है।
जी जी तो देखिए, असफल अभ्यर्थियों को हताश और निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेधा सूची के जरिए उन असफल अभ्यर्थियों को शामिल किया जा सकता है।
निशा।
बस थोड़ा इंतजार करना होगा उन अभ्यर्थियों को। सर, सारी जानकारी के लिए धन्यवाद।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।